वेल, तो गाइस कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत बढ़िया हो गए। गाइस आपका ब्रांड न्यू वीडियो में फिर से स्वागत है। ये वाली वीडियो होने वाली है गाइस गेम्स की स्टटरिंग के ऊपर, यानी कि अगर आपकी गेम स्टटर करती है, लैग करती है, अगर कोई भी प्रॉब्लम करती है तो बेस्ट वे क्या हो सकता है उसको फिक्स करने का। अब गाइस यहाँ पर मैंने बहुत सारी इसके ऊपर पहले वीडियोस बनाई है, तो गाइस यहाँ पर मैं आज की वीडियो में ये करने वाला हूँ कि सभी वीडियोस को सम कर कर बेस्ट सेटिंग्स आपको बताने वाला हूँ, जो कि आप सब लोग आंख बंद कर कर फॉलो कर सकते हो, ताकि आप सभी लोग को बहुत सारी वीडियोज ना देखनी पड़े, सिर्फ और सिर्फ ये वीडियो देखकर आपका काम हो जाए। तो गाइस कैसे आप सभी लोग अपनी गेम्स में लैग, स्टटरिंग ये सब फिक्स करोगे, जानेंगे आज की वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा, जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। वेल तो गाइस आप सब लोग अभी मेरी स्क्रीन देख पा रहे होंगे, तो गाइस यहां पर हम सभी लोग क्या करेंगे, मैं आप सभी लोग को जो भी यहां पर तरीके बताऊंगा वो सारे तरीके बेस्ट वेज हो सकते हैं आपके लैग या फिर स्टटरिंग को फिक्स करने के। तो गाइस यहां पर एज एन एग्जांपल हम जिस गेम को लेने वाले हैं वो और कोई गेम नहीं, हमारी प्यारी gta 5 है। यहां पर गाइस एज एन एग्जांपल मैं gta 5 को लूंगा, बट you are free, मतलब आप सभी लोग कोई भी गेम के साथ ये सारे ट्रिक्स कर सकते हो, काम करेंगे। तो गाइस यहां पर देख सकते हो भाई साहब gta 5 मैंने इसीलिए लिया बिकॉज ये बहुत ही ज्यादा मतलब डिमांडिंग गेम है एंड यहां पर ज्यादातर भाई साहब यही गेम ज्यादा बंदों की प्रॉब्लम भी करती है, तो मैं एज एन एग्जांपल इसी को ले रहा हूं। तो गाइस देख सकते हो मेरी gta 5 रन हो रही है, ओपन हो रही है, तो मैं जल्दी से इसको लोड होने देता हूं एंड रियल टाइम में आप सभी लोगों को सारे टिप्स बताऊंगा ताकि आपको मजे फुल आए आज की वीडियो में, आप छोड़कर मत जाओ एंड आपको यहां पर रियल टाइम यहां पर सब कुछ पता लगे। वेल तो guys we are in gta 5, यानी कि आप सब लोग देख सकते हो हम gta 5 में फिलहाल है एंड आप सब लोग देख सकते हो मेरी gta 5 मस्त चल रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो गाइस जो सबसे पहला ट्वीक हमें करना है वो है गाइस ऑब्वियसली सेटिंग में। अब जैसे मैंने आपको बताया भाई साहब मैं पूरी मतलब सारी वीडियोस को एक साथ मिला रहा हूं तो सारे वो टिप्स होंगे ही। तो गाइस आप सभी लोगों को क्या करना है, तो गाइस आप सभी लोगों को जो रेजोल्यूशन रखना है वो है 1366 इंटू 768। उसके बाद गाइस जितनी भी बाकी चीजें है ना वो करनी है आपको लोएस्ट पॉसिबल, मतलब लोएस्ट चाहिए भाई हमें, कुछ मतलब फालतू में चाहिए ही नहीं, सब लोएस्ट कर दो बिकॉज हम एफपीएस इंक्रीज करने पर जा रहे हैं, हमें अपने ग्राफिक्स नहीं चाहिए, हमें सिर्फ और सिर्फ अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए। तो गाइस देख सकते हो मैं ज्यादातर जितनी भी सेटिंग है सभी नॉर्मल कर रहा हूं। उसके बाद गाइस आप सब लोगों को ये सारी चीजें भी मतलब ऑफ कर देनी है, नॉर्मल कर देनी है या फिर ऑफ कर देनी है, तो ऑफ कर दो सब कुछ। ऑफ कर कर सब कुछ नॉर्मल करने के बाद आपकी gta 5 की सेटिंग हो चुकी है। अब गाइस आप सब लोग जैसी ये सेटिंग कर दोगे you have to restart your gta 5। तो गाइस आप सब लोग को gta 5 स्टार रीस्टार्ट कर लेनी है बिकॉज यहां पर जो चेंजेस है वो इफेक्ट तभी करेंगे जब आप सब लोग gta 5 को रीस्टार्ट कर लोगे। सो यहां पर ये वाली चीज बहुत ज्यादा जरूरी है, कर लेना, उसके बाद वापस आना। अगर गाइस आप सब लोग अपनी gta 5 में सारी सेटिंग्स को कर वापस आ जाओगे तो आपकी gta 5 चल पड़ेगी। अभी मैंने रीस्टार्ट नहीं किया, पहले बता दूं, बिकॉज यहां पर मैं सिर्फ और सिर्फ आपको टिप्स देना चाहता हूं, यहां पर मैं बार बार रीस्टार्ट करूंगा तो यहां पर मुझे प्रॉब्लम आएगी वीडियो बनाने में, तो इसलिए मैं नहीं कर रहा, बट आपको जो मैंने बताया वो करना है। ओके गाइस, तो यहां पर मैंने कर, जैसे आपने रीस्टार्ट कर ली, gta 5 ऑन कर दो, एस्केप दबाओ, पॉज मोड में आओ, उसके बाद अपनी विंडोज बटन दबा दो। विंडोज बटन दबाते ही आप सब लोग आ जाओगे कहां पर, डेस्कटॉप में। आसान सी बात है। डेस्कटॉप में आने के बाद आपको क्या करना है भाई साहब, जाओ अपने टास्क मैनेजर में। टास्क मैनेजर हमारा प्यारा, ये है गाइस वो चीज जो कि आपकी परफॉर्मेंस को बहुत बूस्ट कर सकती है, तो यहां पर ध्यान दे लो, ये वाली चीज बहुत जरूरी है। हमें सिर्फ और सिर्फ तीन चीजों पर ध्यान देना है। सबसे पहले सीपीयू, उसके बाद मेमोरी, उसके बाद जीपीयू। तो गाइस यहां पर स्टार्ट करते हैं सीपीयू से। तो गाइस सीपीयू में आप सब लोग स्टार्ट करने से आप सब लोगों को क्या करना है, सबसे पहले यहां पर सीपीयू कंज्यूमिंग प्रोसेसेस होंगे वो आपको सामने दिख जाएंगे। अब गाइस मैं देख पा रहा हूं क्या क्या है। सबसे पहले गाइस gta 5 जो कि होनी चाहिए, हम इसको अभी कुछ नहीं कहेंगे। आ रहा है मेरा ओबीएस स्टूडियो, भाई रिकॉर्डिंग कर रहा हूं, it's needed for me, but आपके यहां पर नीडेड नहीं होगा तो आपके वहां होगा भी नहीं। वॉलपेपर थर्टी टू ई भाई ये क्या चीज है? ये है गाइस हमारा वॉलपेपर जो कि मैं लाइव यूज कर रहा हूं। तो आपके केस में आपको क्या करना है, सीधी सी बात है, एंड टास्क, एंड टास्क कर दो गाइस, वॉलपेपर चला जाएगा एंड यहां पर ये प्रोसेस आपका बंद हो जाएगा। उसके बाद गाइस जो आपको चीजें करनी है वो भी मैं आपको बताता हूं। यहां पर गाइस आप सब लोगों को कुछ चीजों पर बहुत ही ध्यान देना है। आपकी क्रोम नहीं ओपन होनी चाहिए या फिर कोई भी ब्राउजर नहीं ओपन होना चाहिए, बिकॉज गाइस क्रोम जितना सीपीयू खाती है ना, क्या बताऊं गाइस, बहुत सीपीयू खाती है क्रोम। मतलब आपको क्रोम तो बंद रखनी है, बट अगर आपको टास्क मैनेजर में कहीं पे भी क्रोम या फिर कोई भी ब्राउजर दिखता है उसको एंड टास्क कर दो, तभी करना। अगर आप कोई ब्राउजर का प्रोसेस यूज नहीं कर रहे, मतलब वैसे ही चल रहा है, बिकॉज क्रोम के प्रोसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं एंड वो बहुत ज्यादा सीपीयू कंज्यूम करते हैं। एंड गाइस गेमिंग के दौरान हम नहीं चाहते क्रोम हमारे प्रोसेस में चले जो कि हमारी मेमोरी कंज्यूम करे। उसके बाद गाइस आप सभी लोग को विंडोज एक्सप्लोरर में जाना है। अब इसके साथ क्या करना है, सिंपल है, एंड टास्क करना है। अब आप कहोगे एंड टास्क भाई गेम कैसे खेलेंगे, मैं आपको बताता हूं आपको कैसे करना है। तो गाइस आप सभी लोगों को यहां पर विंडोज एक्सप्लोरर के साथ जो करना है वो ये होगा कि आप इसको एंड टास्क कर दो। एंड टास्क करूंगा, बूम गायब। विंडोज एक्सप्लोरर क्या होता है पता लग गया अब आपको। यहां पर गाइस विंडोज एक्सप्लोरर सिंपली आपका एक्सप्लोरर होता है जहां से आप विंडोज की जीयूआई को एक्सेस करते हो। एंड गाइस हमें वो नहीं चाहिए गेमिंग के दौरान, बिकॉज हम नहीं चाहते कोई भी प्रोसेस हमारा सीपीयू या फिर हमारा कंप्यूटर चलाए। हम सिर्फ और सिर्फ gta 5 को सारा का सारा अपना सीपीयू सब कुछ देना चाहते हैं ताकि gta 5 फ्रीली बिना लैग के चल पाए। तो गाइस एक्सप्लोरर बंद कर दिया, अब gta 5 कैसे चलाएंगे भाई, बहुत सिंपल है। अल्ट प्लस टैब दबाना, आपको सारे प्रोसेसेस दिखेंगे। gta 5 को गाइस यहां पर जाओ एंड बूम आपकी gta 5 ओपन हो जाएगी। नहीं हुई कोई बात नहीं, यहां पर आपको थोड़ा वेट करना है, आपकी gta 5 ओपन हो जाएगी। जैसे अभी आपको मेरी स्क्रीन पर gta 5 दिखने वाली दिख गई, ओपन होगी गाइस। बहुत सिंपल बात है, आपको अब gta 5 चलानी है। अब क्या होगा, पीछे कोई प्रोसेस नहीं चल रहा, अब आपकी gta 5 को ज्यादा यहां पर सीपीयू मिलेगा यूज करने के लिए। बट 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 ये बहुत नहीं है गाइस, अभी भी लैग कर सकता है। अब हमें क्या करना है, अगला स्टेप फॉलो करना है। तो गाइस यहां पर अगले स्टेप से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप सब लोग जब गेम बंद करोगे तो आप सभी लोग को यहां पर तो चाहिए होगा ना विंडोज एक्सप्लोरर, तो वो कैसे आपके पास वापस आएगा। रन न्यू टास्क में जाना है, explorer dot E X E and okay boom, आपका एक्सप्लोरर वापस आ चुका है। अब आप सब लोग इसको फिर से यूज कर सकते हो। गेमिंग के दौरान हम इसको बंद कर देंगे। उसके बाद गाइस आप सब लोग को क्या करना है, सीपीयू में मेन चीजें यही होती हैं, ये आपके सीपीयू को बहुत कुछ कर देंगी, मतलब आपके सीपीयू को बहुत खाली कर देंगी। अभी बैठे रहना, बहुत बहुत ज्यादा टिप्स आने वाले हैं। सबसे पहले मेमोरी की बात करें, हम फिर से सीपीयू मेमोरी इनमें सब वापस आएंगे गाइस। एक और चीज करनी है आपको बताऊंगा, मेमोरी में जाना है। अब गाइस मेमोरी में हमें क्या देखना है, हमें देखना है कि जो gta 5 है सबसे पहले वो सबसे ज्यादा मेमोरी यूज कंज्यूम करे, यानी कि यूज करे। उसके बाद जो भी प्रोसेसेस होंगे जिनको हम बंद कर सकते हैं, बस वो विंडोज प्रोसेस नहीं होना चाहिए और गाइस वो रॉकस्टार गेम्स लॉन्चर या फिर आपका gta 5 नहीं होना चाहिए। जो gta 5 के साथ संबंधित प्रोसेसेस हैं उनको बंद नहीं करना। बाकी अगर आपको कोई भी अननेसेसरी प्रोसेस दिखता है उसको बंद कर सकते हो।
बिकॉज हम नहीं चाहते हमारी मेमोरी कोई भी प्रोसेस यूज करे। ओके गाइज, यहाँ पर मेमोरी के दौरान भी हमें यही करना है। ये चीजें गाइज बहुत सिंपल होती है, बट मैं आपको सच में बता रहा हूँ, आपका एक प्रोसेस एक प्रोसेस आपकी GTA 5 की परफॉर्मेंस को यहां से यहां लेकर जा सकता है, मतलब नीचे से ऊपर लेकर जा सकता है, सिर्फ और सिर्फ एक प्रोसेस। तो मैं आपको बता दूं, आपको बहुत ध्यान से ये काम करने हैं। अगर आपको किसी प्रोसेस के बारे में नहीं समझ आ रहा कि ये क्या है, अगर मैं इसको बंद कर दूंगा तो क्या होगा, बहुत सिंपल है। क्या करना है, राइट क्लिक करना है किसी भी प्रोसेस में, उसके बाद जाना है सर्च ऑनलाइन, एंड आपका इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए। जैसे आप सब लोग सर्च ऑनलाइन करोगे आपको पता लग जाएगा क्या है। भाई ये तो स्पॉटिफाई है यार, अब आपको पता लग रहा है ना, अब मैं इसको अनटास्क कर सकता हूँ स्पॉटिफाई को। ओके, उसके बाद उसके बाद आपको एक चीज दिख रही होगी, एंटी मालवेयर सर्विस एग्जीक्यूटेबल। अबे यार यहाँ पर गाइस ये मेरे पीसी में नहीं है, बहुत लोगों के पीसी में ये प्रोसेस होगा जो कि बहुत ज्यादा मेमोरी कंज्यूम करता है। अब गाइस इसको तो बंद नहीं कर सकते ना ऐसे, इसके लिए भी गाइस एक तरीका है, बट मैं आपको बता दूं ये प्रोसेस हमें नीडेड है, ये प्रोसेस गाइस जरूरी है। बट गाइस गेम के दौरान हमें अगर इसको बंद करना है, अगर आपके साथ बहुत ही परफॉर्मेंस इश्यूज हैं, तो आप सभी लोगों के लिए सौ सौ एमबी रैम भी जरूरी है। तो गाइस आपको इसको भी बंद करना पड़ सकता है। तो गाइस इसको बंद करने के लिए आपको क्या करना है, आप सभी लोग को जाना है सर्विसेज में, जो कि आप आराम से खोलोगे स्टार्ट में जाकर या फिर रन में जाकर। उसके बाद गाइस यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट डिफेंडर की एंटीवायरस सर्विस आपको बंद करनी है। अब गाइस ये बहुत जरूरी सर्विस है, वैसे मैं आपको बता दूं, अगर आप इसको बंद करने जा रहे हो तो आपकी गेम बंद होने के बाद आप इसको रीस्टार्ट करना मत भूल जाना, बिकॉज ये आपकी सिक्योरिटी के लिए जरूरी है। ये प्रोसेस विंडोज का एंड विंडोज के किसी प्रोसेस के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते। बट गाइस अगर गेम के दौरान आपको जरूरत पड़े तो गाइस आप सभी लोग विंडोज अपडेट और गाइस जो भी सर्विसेज ज्यादा आपका यहाँ पर कंज्यूम कर रही है सीपीयू परफॉर्मेंस या फिर मेमोरी, यहां से आप उसको स्टॉप कर सकते हो। एंड गाइस यहां पर याद रखना उन सभी को गेम जब आप खेलोगे उसके बाद रीस्टार्ट कर देना, अगर आप ये काम करोगे। वैसे मैं इसको रिकमेंड नहीं करता, अगर आपको सेफ साइड खेलना है तो आप सब लोग जैसे मैंने आपको बताया वो करो एंड नेक्स्ट स्टेप्स को फॉलो करो। अब अब गाइस हम नेक्स्ट स्टेप्स करने वाले हैं, बहुत ही जरूरी आपको क्या करना है, GTA 5, Grand Theft Auto 5 game चल रही है, ये क्या क्या यूज कर रही है। एक तो GTA 5 का EXE file, executable file, उसके बाद रॉकस्टार गेम्स के लॉन्चर यहाँ पर थोड़े बहुत चल रहे हैं जो कि हमें रॉकस्टार गेम्स के सर्वर के साथ कनेक्ट कर रहे हैं, या फिर ये सब चल रहा है। ओके, अब हमें क्या करना है, GTA 5 ये मेन आपका प्रोसेस है जो कि आपकी गेम है। ये देखो नीचे दिख रहा है गेम मेरी, ये गाइस मेरी GTA 5 है। यहाँ पर मैंने क्या करना है, इसमें राइट क्लिक करना है, जाना है ओपन फाइल लोकेशन में नहीं, गो टू डिटेल्स में। ओके, डिटेल्स में जाना है। उसके बाद आपको बहुत ही तगड़ी डिटेल्स मिलेंगी GTA 5 की। अब आपको पता लग जाएगा कि ये है आपका प्रोसेस जो कि रनिंग कर रहा है, मतलब चल रहा है। तो उसमें राइट क्लिक करना है, आपको जाना है सेट प्रायोरिटी में, ठीक है, जो भी है यार, मैं अब तुतला हो गया यार आज के दिन, ठीक है ना, जो भी है, कभी भी होता है ना कोई बातें बोली नहीं जाती, तो हाँ कुछ समझ लो, यहाँ पर जाना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको इसको नॉर्मल प्रायोरिटी नहीं देनी है, आपको देनी है इसको हाई प्रायोरिटी या फिर रियल टाइम तो मत दे देना, ये कुछ इश्यूज कर देती है। अबव नॉर्मल कर सकते हो, ये सेफ है।
हाई करोगे तो बहुत ही ज्यादा इसको प्रायोरिटी मिलेगी। प्रायोरिटी का मतलब क्या है, मतलब आपका पीसी कहेगा कि जितना ज्यादा आप सब लोग इसको मतलब अपना जो भी रिसोर्सेज है ज्यादा से ज्यादा इस प्रोसेस को दो जिसको आप ज्यादा प्रायोरिटी दोगे, जिसको ज्यादा प्रायोरिटी मिलेगी उसको ज्यादा से ज्यादा रिसोर्सेज मिलेंगे यूज करने को। मतलब वो ताज है, वो राजा है। हमें बनाना है GTA 5 को राजा, हमारी गेम चलते हुए, ताकि हमारी गेम जितना भी सीपीयू चाहे वो ले पाए, उसको मिले ताकत लेने की, ये सब चीजें अपनी सीपीयू की परफॉर्मेंस यूज करने की और मेमोरी यूज करने की। तो आपको उसको हाई या फिर अबव नॉर्मल आप सब लोग दे सकते हो। आप सब लोग इसके साथ थोड़ा सा खेलो, टेस्ट करो, बिकॉज गाइस यहाँ पर रियल टाइम में कभी कभी कुछ ना इश्यूज आ जाते हैं, तो आपको हाई एंड अबव नॉर्मल करना है। अगर सही है तो बहुत बढ़िया चलेगा। जैसे आप सब लोग इसको थोड़ी बहुत प्रायोरिटी ज्यादा दोगे, हाई दोगे, तो गाइस मैं चेंज प्रायोरिटी करता हूं। अब गाइस इसको ज्यादा प्रायोरिटी मिली, अब क्या होगा, जो हमारा प्रोसेस है ये गाइस सबसे ऊपर रहेगा ही रहेगा GTA 5 वाला, बिकॉज अब हम इसको ज्यादा प्रायोरिटी दे रहे हैं तो जितनी ज्यादा इसको सीपीयू रैम दे सकता है हमारा पीसी, इसको ही देगा। यहां पर आपको एक और बात पता लगी अब कि जो बाकी प्रोसेसेस हैं उनको हम चलते भी रख सकते हैं और उनकी प्रायोरिटी कम कर सकते हैं। समझ रहे हो गाइस क्या सीन है, मैं आपको बताता हूं कैसे है ये। ये आप सब लोग क्या कर सकते हो, जैसे कोई भी यहाँ पर प्रोसेस है जो कि बहुत ही ज्यादा यूज कर रहा है, बट आप उसको बंद भी नहीं करना चाहते कि यार बंद भी ना हो जाए, बट इतना यूज भी कर रहा है आपका प्रोसेसर या फिर आपका सीपीयू मेमोरी, तो क्या करें, तो गाइस उसकी आप सब लोग प्रायोरिटी कम कर दो। बहुत ही सिंपल है, राइट क्लिक करो, जाओ गो टू डिटेल्स में, right click, set priority low या फिर बिलो नॉर्मल कर दो, जिसके साथ उसको कम से कम प्रायोरिटी मिलेगी एंड थोड़ा बहुत सीपीयू मिलेगा, उसको ज्यादा नहीं मिलेगा। उसको प्रायोरिटी लिस्ट में पीछे रखा जाएगा, सबसे पहले उसको रखा जाएगा जिसको आपने ज्यादा प्रायोरिटी दी है। ये खेल गाइस बहुत ही अच्छा है, ये खेल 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 कर देखो, परफॉर्मेंस आपको बूस्ट बहुत अच्छे तरीके से मिलेगा। आई होप आपको यार बहुत कुछ आज की वीडियो से सीखने के लिए मिला हो। सारी चीजों के साथ खेल कर ही आपको कुछ समझ आएगा, बिकॉज ऐसे तो भाई मैं कह नहीं सकता, बट अगर आप अपने पीसी के साथ थोड़ा बहुत खेलोगे, समझोगे चीजों को कैसे चलती है, तो आपका ज्यादा कंट्रोल रहेगा आपके पीसी के ऊपर एंड आप सब लोग ज्यादा से ज्यादा किसी भी प्रोग्राम की परफॉर्मेंस निकाल पाओगे। तो गाइस यहाँ पर बहुत ही ज्यादा आपको बढ़िया टिप्स मैंने दे दिए हैं। आई होप आप सभी लोगों को टिप्स अच्छे लगे हो। एंड गाइस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, बिकॉज ये वीडियो बनाने में बहुत टाइम लगता है एंड यार मेहनत लगती है, जैसे आपको पता है। संडे में लाइव आता होता हूँ परवेश गेमिंग चैनल पर, माय सेकंड चैनल, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। आप सब लोग जाकर उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, बिकॉज हम हर संडे आपको लाइव मिलेंगे उस चैनल पर एंड गेम्स खेलेंगे एंड आपसे बातें करेंगे, गेम्स बातें सब कुछ। वो मेरा लाइव स्ट्रीम चैनल है, तो वहां पर जाओ, संडे वहां पर बातें ही बातें होंगी। एंड इस चैनल में तो आपको पता ही है, आपको हमेशा PC tips and PC security and सब कुछ भाई मिलता रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब कर रखो। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।